नमस्कार दोस्तो ओल इंदे आडे डोग चेल में आपका स्वागत है दोस्तों गर आप OKEX एक्षेंज यूज़ करते हैं और इसके अंदर जो भी आपका फंड है अगर आप उसको INR में विड्रोल करना चाहते हैं अपने बैंक में तो कैसे करेंगे इस वेडियो के अंदर में आपको बदाने वाला हूँ आप UPI की मदद से अपने बैंक अकाउंट में पैसा ले सकते हैं फॉन पे गूगल पे का पेटियम का नमबर आप 8 करेंगे और उसके उपर आपको आपके बैंक में पैसा मिल जाएगा जैसे कि यहां पर मैंने अपना अकाउंट को open कर लिया है उसके बात में यहां पर आपको asset वाले बटन पर click करना है और यहां पर एक option मिलेगा trading account का और यहां पर है funding account तो funding के उपर कब आप click करेंगे तो यहां पर आपको 0 मिलेगा तो जो भी आपका trading account का पैसा है वो funding में आपको transfer करना पड़ेगा जिसे कि यहांपर आप देख सालते हो मेरा trading account का जो funding वो इतना बड़ा हुआ है 92 जो कि मेरे कुछ तो मेरे dollar में है कुछ मेरे invest का रखा है तो यहांपर जो मेरे dollar में है उसको मैं funding account में transfer करूँगा जिसे कि यहां पर transfer वाले button पर में click करूँगा और यहां पर trading से funding account और यहां पर मैं transfer all पे click कर दूँगा यहां पर मेरा जो भी इसको मैं पूरा transfer नहीं करना चाहूँगा तो चलिए हम यहां पर कर लेते 9.5 यहां पर साड़े 9 डॉलर ही मैं यहां से withdrawal करूँगा और उसके बाद में यहां पर confirm पे कर लूँगा जितना fund आप bank में लेना चाहते हैं उतना ले सकते हैं ठीक है जैसे कि यहां पर मैं आपको दिखाता हूँ funding account में जाऊंगा तो यहां पर मेरा डॉलर आ जाएगा 9.49 तो यही मैं अपने bank account में withdrawal करूँगा जो आपका funding account में होगा वही आपका withdrawal होगा बाकी का जो आपका fund है जो आपने invest करका वो withdrawal नहीं होगा अगर उसको आपको withdrawal करना तो पहले आपको इन coin को sell करना पड़ेगा फिर trading account में आपका USGT की form में आएगा और USGT से आपको यहां पर trading से funding account में लेना पड़ेगा सीथा सब fund है जो भी trading account में है वो funding account में आपको transfer कर देना है उसके बाद में यहां पर funding account पर click करना है यहां पर है withdrawal का option इसके उपर आपको click कर लेना है वीडियो को आप आराम से देखीगा मैं लास तक बता रहा हूं और सब कुछ live process करके दिखाने वाला हूं इसके अदर जो मैं आपको method बता रहा हूं वह 100% safe है पहले आपके account में पैसा आएगा फिर आपको USDT release करना है तो वीडियो को आराम से आप लास तक देख लीजेगा step by step फिर आप अपने account पे follow करिएगा तो आप विट्रोल कर पाएंगे यहां पर मैं आपको दुबारा बता देता हूं यहां पर funding account पर क्लिक करना है फिर आपको वीडियो के बटन पर क्लिक करना है उसके बाद में यहां से आपको USDT का option मिल जाएगा इसके उपर आप direct क्लिक कर सकते हैं नहीं तो यहां पर search बार में आप जाहिएगा और यहां प यहां पर है fiat हमारी जो fiat currency है आइनर उसमें हमें वीडियोर लेना है तो fiat वाले option पर क्लिक कर लेना है उसके बाद में यहां पर मैं max कर देता हूं साड़े नो डोलर मुझे sell करना है ठीक है और जो मेरे अपने bank account में लेना है यानि आइनर में लेना है ठीक है उसके बाद म यहां पर आपको sell usgd पर क्लिक कर देना है उसके बाद में आप payment कैसे लेना चाहते है यहां पर आपको method बूचा जाएगा एक UBI है और यहां पर bank transfer है IMPS है अगर आप bank transfer लेना चाहते तो इसके उपर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको अपना bank account add करना पड़ेगा यहां पर आप UBI वाला select कर लिजेगा जब आप पहले बार फंड विड्रोल करेंगे तो यहां पर आपको यूपिए एड़ का option मिलेगा एड़ अकाउंट पर आपको क्लिक करना है यहां पर आपको currency INR select कर लेनी यहां पर है select payment method इसके उपर क्लिक कर लेना है और उसके बाद में यहां पर आपको search करना है vp, और आपको search कर लेना है उसके बाद में आपका full name डाल देना है जिससे की यहां पर में डाल देता हूँ यहां पर मेरे नाम डाल दिया है उसके बाद में है यूपी आईडी इसके उपर क्लिक करना है और अब आप यूपी आईडी किसी की भी डाल सकते हैं अगर आपकी फॉन पे की डालना चाहते हैं तो भी डाल सकते हैं पेटियम की डाल सकते हैं गूगल पे की डाल सकते हैं चले यहां पर मैं इसको close कर दूँगा और जैसे मेरा payment यहां पर आये का और मैं आपको proof भी दिखाने वाला हूं तो आप वीडियो में बने रहीएगा क्लिक कर लेता हूं यहां पर मैंने UPID को select कर लिया है उसके बाद में आपको यहां पर यह option enable नहीं होगा तो आपको क्या करना है यहां पर option है IPC code का आधार card का mobile number का सब यह जो option है यहां पर optional है तो डाल ले की कोई जरूद नहीं है आपको next next करना है यहां पर set code पर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपके नमबर पर OTP डालोगे तो यह option enable हो जाएगा save का बटन पर आपको क्लिक कर लेना है जैसे ही आप save का बटन पर क्लिक करोगे तो इस टाइप से आपका यहां पर UPID add हो जाएगा मैंने पहले से कर रहा है इसलिए मैं process नहीं क उसके बाद में confirm पर क्लिक कर देना है यहां पर आप देख सकते हैं जो आपका order है वो लग चुका है और यहां पर UPID शो करेगी जो आपकी UPID होगी उस UPID पर कितना पैसा मिलेगा आठ सो आठ रुपे आपको पॉइंट पैता लिस्ट आपको आपकी account में मिल जाएगा तो अ message भी कर सकते हैं बात भी कर सकते हैं यहां पर बोलड़ा I am pink तो आपको यहां पर डाल देना है I am online ताकि इसको लग जाएगी मैं भी online हूँ अब यह आपको payment करेगा आपके account में जैसा यह chat करता है उस टाइप से आप इससे बात कर सकते हो और यह जो seller होता है okay x दुआरा verified होता है तो आपको कोई टेंसर नहीं लेना है आपको थोड़ा सा wait करना है और पहले आपके account में पैसा आएगा फिर आपको usd release करना है चलिए इसने और कोई message किया है इसने बोला ओके तो अब आपको कुछ नहीं करना है यहाँ पर wait करना है कोई-कोई seller आपका mobile नमबर भी मांगता है तो आप दे दीजेगा कोई दिक्कत नहीं है ठीक है उसके बाद में चलिए हम यहाँ से थोड़ा wait कर लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हूं मुझे payment मिल गया है जैसे आपको आपके account में पैसा transfer होगा और यहाँ पर release crypto का है न वो option enable हो जाएगा अब यहाँ पर मैं आपको अपना Paytm open करके दिखा देता हूं जो मुझे भी पैसा मिला है वो इसके उपर मैं पास्बुक पर क्लिक करता हूं और यहाँ पर मुझे notification भी आया है यहाँ पर Paytm का देख सकते हो 808 रुपे ठीक है और मेरा bank का message भी आ गया है यहाँ पर आप देख लीजेगा यह 808 रुपे मेरे Paytm account में receive हो गया मुझे जैसे आपको receive हो जाता है उसके बाद में आपको यहाँ पर release crypto पर क्लिक करना है यहाँ पर आपको कितना पैसा मिला है आपके account में वो आपको डाल देना है और उसके बाद में यहाँ पर आपको confirm कर लेना है तो यहाँ पर जो USGTA वो release हो चुका है उ इसको हम positive feedback भी डाल देते हैं यह जो USGT उसके account में चला जाएगा चले मैं आपको back करके दिखा देता हूं चो मैरा funding account है यहाँ पर यह zero हो चुका है यहाँ से आपका USGT चला जाएगा आपके account में आपका INR में पैसा जाएगा इस प्रकार से आप बहुत ही आसान तरीका है जिससे आप अपने bank account में withdrawal कर सकते हैं